चले हैं जिस सफ़र पर उसका कोई अंजाम तो होगा, जो हौसला दे सके ऐसा कोई जाम तो होगा, जो दिल में ठान ही ली है कामयाबी को अपना बनाने की, तो कोई ना कोई इंतजाम तो होगा। नमस्कार दोस्तों, मैं जय शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Guruji helpdesk पर। दोस्तों, haryana_gk का आज का हमारा टॉपिक रहेगा जिला कुरुक्षेत्र से संबंधित। जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया था कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हर एग्जाम के अंदर haryana_gk का 25% पोर्शन जो है, सिलेबस जो है वो देती है, इसलिए haryana_gk बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी वीडियो को पूरा देखें और लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा ये लेक्चर जिला कुरुक्षेत्र। दोस्तों, कुरुक्षेत्र हरियाणा राज्य का एक प्रमुख जिला है। भारत का ऐतिहासिक युद्ध, भारत का ऐतिहासिक युद्ध कौन सा था? महाभारत। भारत का ऐतिहासिक युद्ध महाभारत यहीं पर हुआ था। यहीं पर भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का प्रेरणादायक उपदेश जो है वो यहीं पर दिया था, जिला कुरुक्षेत्र के अंदर दिया था। और वो कुरुक्षेत्र जिले के अंदर कौन सा स्थान था? वो ज्योतिसर नामक स्थान था। दोस्तों, कौन सा था? ज्योतिसर नामक स्थान। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने एग्जाम के अंदर पूछा है, भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश कहाँ दिया था? आपके ऑप्शन में था ज्योतिसर। ठीक है, इसी कारण इसे भारत के प्रमुख तीर्थ स्थलों में माना जाता है। इसी, इसकी स्थापना 23 जनवरी 1973 को हुई थी। कब हुई थी? 23 जनवरी 1973 को कुरुक्षेत्र जिले की स्थापना की गई थी। यह करनाल से अलग करके बनाया गया दोस्तों। किससे अलग करके बनाया गया है? करनाल से। हरियाणा के उत्तर में स्थित है। किस साइड में स्थित है यह? हरियाणा के नॉर्थ साइड में, उत्तर दिशा में स्थित है। और अंबाला, यमुनानगर, कैथल और करनाल के साथ इसकी सीमा लगती है। कौन कौन से जिलों की सीमा लगती है? अंबाला, यमुनानगर, कैथल और करनाल। चलिए अब देखेंगे कि इसकी प्रमुख नदियां कौन कौन सी है। कुरुक्षेत्र जिले के अंदर प्रमुख नदियां हैं दोस्तों सरस्वती और मारकंडा नदी। सरस्वती नदी और मारकंडा नदी कुरुक्षेत्र जिले की प्रमुख नदियां हैं। नेक्स्ट है क्षेत्रफल इसका कितना है? तो इसका क्षेत्रफल है दोस्तों 1530 वर्ग किलोमीटर। 1530 वर्ग किलोमीटर कुरुक्षेत्र जिले का क्षेत्रफल है। इसकी कुल जनसंख्या की अगर मैं बात करूं, कुल जनसंख्या 2011 की जनसंख्या जनगणना के अकॉर्डिंग कितनी है? नौ लाख चौंसठ हजार छः सौ पचपन। नौ लाख चौंसठ हजार छः सौ पचपन। पुरुष जनसंख्या कितनी है? पाँच लाख दस हजार नौ सौ छिहत्तर। पाँच लाख दस हजार नौ सौ छिहत्तर। महिला की जनसंख्या है चार लाख तिरपन हजार छः सौ नवासी। चलिए नेक्स्ट है लिंगानुपात की अगर मैं बात करूँ, लिंगानुपात कितना है इसका? 889।
जनसंख्या 2011 के अकॉर्डिंग इसका लिंगानुपात कितना है? 889। और साक्षरता दर इसकी कितनी है? साक्षरता दर इसकी है 76.7 परसेंटेज, 76.7% इसकी साक्षरता दर है 2011 के अकॉर्डिंग। और इसकी पुरुष साक्षरता की अगर हम बात करें तो वो है 83.5%। महिला साक्षरता दर इसकी कितनी है? कुरुक्षेत्र की महिला साक्षरता दर है 69.2%। दोस्तों सभी आंकड़े हर जगह पर अलग-अलग मिलेंगे आपको, हर कोचिंग सेंटर जो है आपको अलग-अलग आंकड़े बताएगा, लेकिन ये एक ऐसा चैनल है जहां पर आपको ऑफिशियल आंकड़े जो है हरियाणा गवर्नमेंट के ऑफिशियल आंकड़े और जो जिला है उसकी जो ऑफिशियल साइट है वहां से आंकड़े उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। नेक्स्ट है तहसील। तहसील की अगर मैं बात करूं, तहसील कितनी है कुरुक्षेत्र जिले के अंदर? तो तहसील है चार। कौन कौन सी है? थानेसर, लाडवा, शाहबाद और प्योवा। थानेसर, लाडवा, शाहबाद और प्योवा कुरुक्षेत्र जिले की चार तहसीलें हैं। वर्तमान में चार तहसीलें कुरुक्षेत्र के अंदर, थानेसर, लाडवा, शाहबाद और प्योवा। उप तहसील कितनी है थानेसर कुरुक्षेत्र जिले के अंदर? उप तहसील है वर्तमान में दो। कौन कौन सी है? बाबेन और इस्माइलाबाद। बाबेन और इस्माइलाबाद कुरुक्षेत्र की दो उप तहसीलें हैं। अब हम बात करेंगे उपमंडल की। उपमंडल कितने हैं कुरुक्षेत्र जिले के अंदर? तो उपमंडल है चार। कौन कौन से हैं? थानेसर, लाडवा, शाहबाद और प्योवा। चार उपमंडल है, थानेसर, लाडवा, शाहबाद और प्योवा। विधानसभा सीटों की अगर हम बात करें तो विधानसभा सीटें कितनी है इसकी? विधानसभा सीटें हैं चार, शाहबाद, थानेसर, प्योवा तथा लाडवा। और दोस्तों हरियाणा का ये, ये एकमात्र जिला है जिसके खुद के नाम पर कोई विधानसभा सीट नहीं है। ठीक है दोस्तों, इसकी विधानसभा सीटें कौन कौन सी है? शाहबाद, थानेसर, प्योवा तथा लाडवा। चलिए नेक्स्ट है कि कुरुक्षेत्र का नाम यहाँ के राजा कुरु के नाम पर पड़ा। किसके नाम पर? राजा कुरु के नाम पर। छठी शताब्दी में, किस शताब्दी में? छठी शताब्दी में कुरुक्षेत्र को श्रीकंठ जनपद कहा जाता था। एक बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था, छठी शताब्दी के अंदर कुरुक्षेत्र को क्या कहा जाता था? तो कुरुक्षेत्र को श्रीकंठ जनपद कहा जाता था दोस्तों। यह बाणभट्ट की पुस्तक हर्षचरित में उल्लेखित है। किसकी पुस्तक में? बाणभट्ट की पुस्तक में। बाणभट्ट की पुस्तक हर्षचरित में। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन का फेवरेट क्वेश्चन है दोस्तों। बाणभट्ट की पुस्तक कौन सी है? तो हर्षचरित जो है वो बाणभट्ट की पुस्तक है। काफी बार पूछा जा चुका है क्वेश्चन। नेक्स्ट है, वामन पुराण के अनुसार कुरुक्षेत्र को सूर्यवन, सूर्यवन, शांतिवन, वह सूर्यवन, शांतिवन और पांडवन के नाम से भी जाना जाता था। और किसके अनुसार? वामन पुराण के अनुसार कुरुक्षेत्र को सूर्यवन कहा जाता था, शांतिवन भी कहा जाता था और पांडवन के नाम से भी जाना जाता था। आगे है कि महाभारत का ऐतिहासिक युद्ध कुरुक्षेत्र में ही हुआ था। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि महाभारत का ऐतिहासिक युद्ध जो है वो कुरुक्षेत्र जिले में ही हुआ था और यह अठारह दिनों तक चला था। दोस्तों, आईने अकबरी पुस्तक के अनुसार इसका पुराना नाम है थानेश्वर। पुराना नाम थानेश्वर था। क्या था? पुराना नाम थानेश्वर था। चलिए नेक्स्ट है कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड के बारे में हम बात करेंगे। कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड, तो दोस्तों एक अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ को, एक अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ को पूर्व कार्यवाहक प्रधानमंत्री आएगा दोस्तों, पूर्व कार्यवाहक प्रधानमंत्री गुलजारी लाल नंदा के प्रयासों से कुरुक्षेत्र के तीर्थ स्थलों के विकास के लिए कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड की स्थापना की गई। अब क्वेश्चन पूछा जा सकता है कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड की स्थापना कब की गई? तो कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड की स्थापना की गई थी एक अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ को, फर्स्ट अगस्त 1968 को पूर्व कार्यवाहक प्रधानमंत्री गुलजारी लाल नंदा के प्रयासों से इसकी स्थापना की गई थी। चलिए नेक्स्ट है प्रसिद्ध स्थल कौन कौन से है कुरुक्षेत्र जिले के अंदर, वो हम जानेंगे। सबसे पहले है कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के हम बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। मैंने आपको हरियाणा के विश्वविद्यालय वाली जो वीडियो थी उसमें आपको बताया था इसकी स्थापना कब हुई थी और ये कहाँ पर स्थित है, उसका उद्घाटन किसने किया था। एक बार फिर बता देते हैं, यह हरियाणा की सबसे पहली यूनिवर्सिटी मानी जाती है दोस्तों। यह यूनिवर्सिटी हरियाणा के गठन से 10 वर्ष पहले यानी कि 1956 यानी कि 1956 में इसकी स्थापना की गई थी और इसका उद्घाटन जो है वो देश के प्रथम राष्ट्रपति, पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने किया था। कब किया था? 1956 में इसका उद्घाटन प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने इसका उद्घाटन किया था। चलिए नेक्स्ट है NIT, national institute of technology, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान जिसको हम कहते हैं। यह रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेज के रूप में यानी कि क्षेत्रीय इंजीनियरिंग कॉलेज के रूप में उन्नीस सौ तिरसठ में 1963 में स्थापित किया गया था, एस्टेब्लिश किया गया था और 26 जून 2002 में एनआईटी में परिवर्तित किया गया इसको। 26 जून 2002 को इसको एनआईटी में परिवर्तित किया गया। यह देश के 20 राष्ट्रीय national institute of technology institutes में से एक है। देश के अंदर 20 राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान है दोस्तों इस वर्तमान में, और उन 20 प्रौद्योगिकी संस्थानों में से एक है आपका कुरुक्षेत्र का एनआईटी। चलिए नेक्स्ट है ज्योतिसर। ज्योतिसर के बारे में पढ़ेंगे। कुरुक्षेत्र जिले का एक फेमस पर्यटन स्थल है ज्योतिसर। ज्योतिसर को श्री भगवत गीता का जन्म स्थान कहा जाता है। श्रीमद् भगवत गीता का जन्म स्थान कहा जाता है ज्योतिसर को। प्रसिद्ध ज्योतिसर कुरुक्षेत्र का सबसे सम्मानित तीर्थ स्थल माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि महाभारत युद्ध ज्योतिसर से शुरू हुआ था। ऐसी मान्यता है कि जो महाभारत का युद्ध था वो ज्योतिसर से ही शुरू हुआ था, जहां युद्ध की पूर्व संध्या पर अर्जुन को गीता के शासक भगवान श्री कृष्ण से प्रेरणादायक संदेश मिला था। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ज्योतिसर में श्री कृष्ण जी ने अर्जुन को गीता का प्रेरणादायक संदेश यहीं पर दिया था, ज्योतिसर के अंदर ही दिया था। चलिए नेक्स्ट है श्री कृष्ण संग्रहालय जो कुरुक्षेत्र में स्थित है, उसके बारे में बात करेंगे। श्री कृष्ण संग्रहालय भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है, जिसे कुरुक्षेत्र विकास प्राधिकरण के द्वारा 1987 में यानी कि उन्नीस सौ सतासी में बनवाया गया था। इसे बाद में मौजूदा इमारत में स्थानांतरित कर दिया गया। इसका भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति श्री आर वेंकटरमन, तत्कालीन राष्ट्रपति श्री आर वेंकटरमन के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। इस हाउस में दो अन्य घर भी है जिन्हें मल्टीमीडिया महाभारत और गीता गैलरी के नाम से जाना जाता है। इसकी स्थापना 2012 में तत्कालीन राष्ट्रपति श्रीमती प्रतिभा पाटिल के द्वारा की गई थी। इस संग्रहालय में भगवान श्री कृष्ण के बारे में समस्त जानकारियां प्रदान की जाती है। श्री कृष्ण संग्रहालय के अंदर क्या होता है, भगवान श्री कृष्ण के बारे में समस्त जानकारियां जो है वो प्रदान की जाती है। उनके सभी स्वरूपों, अवतारों, कार्यों आदि के बारे में बताया जाता है। भगवान श्री कृष्ण को एक दार्शनिक, सच्चे धार्मिक नेता और प्रेमी के रूप में भी कलाकृतियों, मूर्तियों, चित्रों, शिलालेखों आदि के द्वारा दर्शाया गया है श्री कृष्ण संग्रहालय के अंदर। चलिए नेक्स्ट हम चर्चा करेंगे ब्रह्म सरोवर के बारे में। ब्रह्म सरोवर जैसा कि नाम से पता चलता है, यह ब्रह्मांड के निर्माता, ब्रह्मांड के निर्माता भगवान ब्रह्मा से जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है? भगवान ब्रह्मा से जुड़ा हुआ है ब्रह्म सरोवर, कुरुक्षेत्र का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल। सूर्य ग्रहण के दौरान सरोवर के पवित्र पानी में डुबकी लगाना हजारों अश्वमेधा यज्ञों के प्रदर्शन की योग्यता के बराबर माना जाता है। दोस्तों, प्रतिवर्ष नवंबर दिसंबर के अंदर ब्रह्म सरोवर, प्रतिवर्ष नवंबर दिसंबर में ब्रह्म सरोवर के तट पर वार्षिक Geeta jayanti samaroh जो है वो आयोजित किया जाता है। आपसे पूछ लिया जाए कि नवम गीता जयंती वार्षिक Geeta jayanti samaroh जो है वो कब आयोजित किया जाता है, तो वो नवंबर दिसंबर में हर वर्ष आयोजित किया जाता है, प्रति वर्ष आयोजित किया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट है सन्निहित सरोवर के बारे में हम जानेंगे। सन्निहित सरोवर, सन्निहित सरोवर भगवान विष्णु का स्थायी निवास माना जाता है। किसका? भगवान विष्णु का स्थायी निवास माना जाता है। यह पिहोवा रोड पर कुरुक्षेत्र से तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है। दोस्तों नेक्स्ट है कल्पना चावला तारामंडल। कल्पना चावला तारामंडल के बारे में हम जानेंगे। कल्पना चावला कौन थी? यह भारत की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला। कल्पना चावला के नाम पर बनाया गया है कल्पना चावला तारामंडल। यह कुरुक्षेत्र पेहोवा रोड पर ज्योतिसर तीर्थ स्थल के नज़दीक स्थित है। इसे विज्ञान संग्रहालय इसे विज्ञान संग्रहालय, संस्कृति मंत्रालय व हरियाणा सरकार के संयुक्त सहयोग से बनाया गया है। यहाँ लोगों को अंतरिक्ष के बारे में पूरी जानकारी मिलती है। बहुत ही कम अवधि में यह तारामंडल शहर के अद्वितीय और सबसे पसंदीदा पर्यटक पर्यटन स्थल के रूप में उभरा है। चलिए नेक्स्ट है शक्तिपीठ भद्रकाली मंदिर। शक्तिपीठ भद्रकाली मंदिर जो कुरुक्षेत्र के अंदर स्थित है उसके बारे में हम जानेंगे। शक्तिपीठ श्री देवीकूप भद्रकाली मंदिर को सावित्री पीठ, देवी पीठ व कालिका पीठ या आदि पीठ भी कहा जाता है। यह बावन पवित्र शक्ति पीठों में से एक है। क्या है? बावन पवित्र शक्तिपीठों में से एक है शक्तिपीठ भद्रकाली मंदिर। चलिए नेक्स्ट है बिरला मंदिर। बिरला मंदिर कुरुक्षेत्र पर कुरुक्षेत्र में ब्रह्म सरोवर के नज़दीक स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है? कुरुक्षेत्र में ब्रह्म सरोवर के नज़दीक स्थित है। इस मंदिर का निर्माण 1955 में किया गया था। 1955 के अंदर बिरला मंदिर का निर्माण किया गया था और इसका निर्माण करवाया था जुगल किशोर बिरला ने। किसने? जुगल किशोर बिरला ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था। इसको भगवत गीता मंदिर भी कहा जाता है। कौन सा मंदिर कहा जाता है? भगवत गीता मंदिर। इस मंदिर की दीवारों पर गीता के श्लोक लिखे गए हैं। आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कुरुक्षेत्र का ऐसा कौन सा मंदिर है जिस पर गीता के श्लोक लिखे गए हैं? तो वो बिरला मंदिर अगर एग्जाम ऑप्शन के अंदर होगा तो वो करेक्ट होगा, और अगर ऑप्शन के अंदर होगा गीता मंदिर, भगवत गीता मंदिर, तो वो करेक्ट रहेगा ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट है स्थानेश्वर महादेव मंदिर। स्थानेश्वर महादेव मंदिर कुरुक्षेत्र का प्राचीन धार्मिक स्थल है। इस मंदिर का निर्माण पुष्यभूति ने करवाया था तथा इसका पुनर्निर्माण सदाशिव मराठा ने करवाया था। पुनर्निर्माण किसने करवाया था? सदाशिव मराठा ने। नेक्स्ट है श्री वेंकटेश्वर स्वामी तिरुपति बालाजी मंदिर जो कुरुक्षेत्र के अंदर स्थित है, प्रसिद्ध हिंदुओं का एक प्रसिद्ध धार्मिक पर्यटन स्थल है। नेक्स्ट है Kurukshetra panorama and science centre, यह भी कुरुक्षेत्र के अंदर स्थित है। नेक्स्ट है शेख चिल्ली का मकबरा। शेख चिल्ली का मकबरा कहाँ स्थित है? कुरुक्षेत्र जिले के अंदर स्थित है। पवित्र गीता की जन्मस्थली कुरुक्षेत्र सिर्फ महाभारत, शक्तिपीठ और दूसरे हिंदू धर्म स्थलों के लिए ही नहीं, शेख चिल्ली के मकबरे के लिए भी प्रसिद्ध है। किसके लिए? शेख चिल्ली के मकबरे के लिए। शेख चिल्ली का मकबरा कहाँ स्थित है? S S H S S C ने पूछा था, तो शेख चिल्ली का मकबरा जो है वो कुरुक्षेत्र जिले में स्थित है।
देश के प्रमुख राष्ट्रीय स्मारकों में शुमार इस मकबरे को हरियाणा का ताजमहल भी कहा जाता है। हरियाणा का ताजमहल किसे कहा जाता है? तो हरियाणा का ताजमहल कहाँ स्थित है? कुरुक्षेत्र जिले के अंदर स्थित है और इसको शेख चिल्ली का मकबरा के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? शेख चिल्ली के मकबरे के नाम से। चलिए नेक्स्ट है बाबा काली कमली वाले का डेरा। बाबा काली कमली वाले का डेरा कहाँ स्थित है? कुरुक्षेत्र जिले के अंदर स्थित है दोस्तों। कहाँ स्थित है? कुरुक्षेत्र में। यह डेरा विशुद्धानंद, स्वामी विशुद्धानंद जी महाराज द्वारा स्थापित किया गया है। बाबा काली कमली वाले का डेरा किसके द्वारा स्थापित किया गया है? स्वामी विशुद्धानंद जी महाराज के द्वारा। नेक्स्ट है लाडवा। लाडवा के बारे में हम चर्चा करेंगे। लाडवा कुरुक्षेत्र का एक फेमस स्थान है। कुरुक्षेत्र का लाडवा नगर सिखों के घरानों का नगर माना जाता है। किसका? सिखों के घराने का नगर माना जाता है। लाडवा का विद्रोह 1845 में हुआ था। कब हुआ था? 1845 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लाडवा का विद्रोह कब किया गया था? तो लाडवा का लाडवा का जो विद्रोह है वो 1845 में हुआ था। और ये काफ़ी बार पूछा जाता है लाडवा के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका नेतृत्व जो है वो अजीत सिंह ने किया था। किसने किया था? अजीत सिंह ने। चलिए नेक्स्ट है, यहाँ के फेमस गुरुद्वारे कौन कौन से हैं? तो गुरुद्वारा छठी पातशाही कुरुक्षेत्र का एक फेमस गुरुद्वारा है और गुरुद्वारा नौवीं पातशाही भी यहाँ का प्रसिद्ध, काफ़ी प्रसिद्ध गुरुद्वारा है कुरुक्षेत्र जिले का। नेक्स्ट है मगरमच्छ प्रजनन केंद्र। मगरमच्छ प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? तो वो कुरुक्षेत्र जिले के भोर सेदान जो गांव है वहाँ पर स्थित है। कहाँ पर है? भोर सेदान में। और छिलछिला वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? छिलछिला वन्यजीव अभ्यारण्य भी कुरुक्षेत्र जिले के अंदर स्थित है। नेक्स्ट है गुलजारी लाल नंदा संग्रहालय। अब गुलजारी लाल नंदा संग्रहालय जो है वो इससे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन उठता है कि ये कब बनवाया गया था, ये कहाँ स्थित है। दो क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से। तो ये 1998 में यानी कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में बनवाया गया था। यह कुरुक्षेत्र में स्थित है। और गुलजारी लाल नंदा जी कौन थे? तो भारत की पूर्व कार्य कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे दोस्तों, और इनको भारत रत्न से भी सम्मानित किया जा चुका है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए कर दिया कीजिए। अगर कोई साथी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you. जय हिंद।